पडोसन के साथ बक्री चनाने से मना करने पर देवर भावी में हुआ विवाद गुस्ताय देवर ने कुलहारी से हत्या कर भावी को उतारा मौत के घाट हत्या कर खून से सनी कुलहारी लेकर थाने पहुचा आरोपी देवर खबरों के प्रायो जग है होटल एक्यू होटल एक्यू में मात्र बारा सो पचास रुपए में रूम प्रारंब पनजले की अजिगर थाना अंत्रकत एक दिल देना देने वाला मामला सामने आया है जहाँ परोसन साथ बक्री चराने से मना करने पर देवर और भावी में विवाध हो गया जब भावी परोसन के साथ बक्री चराने को लेकर नहीं मानी तो सराप की नसे में धुर्थ गुसाए देवन ने अपनी ही भावी को कुलहारी से मार कर मौत के खाट उतार दिया गटना के बाद आरोपी खून से सनी कुलहारी लेकर ठाने पहुँच गया जिसके बाद ठाने में हडका मज़ गया गटना के समद में जनकारी के नुसार कल ही केवट उम्र 45 वरस निवासी 12 कगरे पडोस की महीला के साथ बक्री चराने जंगल जाती थी जो उसके देवर को नागवार गुजरती थी जिसको लेकर उसके देवर राजहराम के द्वारा बार बार मना किया गया इसी बात को लेकर कल दोपहर में मतिका और उसके देवर के भीज विवाद हो गया और गुस्साय देवन ने बक्री चराने गई अपनी भावी को कुलहारी से माल कर मौत के घाट उतार दिया और खूल से सनी कुलहारी लेकर अजिगर ठाना पहुच गया इसके बाद पुलिस ने इसकी जानकारी मृतिका के लड़के को दी और घटना इस तल पर पहुचकर शव अजिगे मृत्र देगे घए तो इतनी बाद भूला फिर यह चला गया अपने खेत को तिर तिन चार वजे यह मम्मी गई हमारी बखरी चराने तो यह कुलहडी लेके गया अपने खेत को तिर फिर यह पंच छे वजी टरे एक उधर से कुःड़ से कितनी वजे गया नहीं ग थाने से फोन हमारी भी आगे थी तो मम्मी नहीं आई तो काकु देरो घूंड़ी पहते पागी पता नहीं चला तर रात में इह से फिर जैसे कैसे फिर फोन हमको आया था कि सर तुमारी मंमी कहां है तो सर नकॉन भीया है लड़ती कौन दोल हरें मागवा सर हरी परसाद बोला क बहुता है तो शुल्स कोंद लेकर राजरा कुछ काहां गात से ओगे तब फलिस आजे तब पुलिस आजे तक अब गई तब हम भी गही तो तब इसी नहीं घटना एंधर किस चीज से माँरा है राजरां भुलाडी से काट के मारा गर्दन में कई जग है यहां सर को चोटा घर्दन से कई ज़ेज़े जोगा इधर चोगी ज़ेज़े ग्राम बाराक रग्रे में कल सुचना प्राफ कुई थी कि कल ही नाम की महिला की और उनके देवर ने कुलाडी मार के हत्ता कर दी है जो मौके पर जाकर हमने उनके बैदाने विदीबद कारवाही किये और अपराद पंजीबद कर लिया है बिवेशना दोरान जो भी तर्थ पाए जाएंगे उसके कारवाही कर रहे हैं और अभी आरोपी को हमने पुलिस अभी रक्षा में ले लिया है